ओम शांतिम हम सभी इस अंसार में बहुत बहुत भाग्यवान और खुश नसीब है जिने ऐसा स्रेष्ट भाग्य मिला कि भगवान इस रस्ती पर कैसे गारिये करता है कैसे वो अपना पाट वजाता है कैसे आत्माओं को प्यार से संगार करके द्रस्ती देकर पावन बना देता है घर ले जाता है हमारी मूल स्थिती में हमें ले जाता है भगवान को देखने का सुन्दर पाट मिला हमारी खुशी का कोई ठीकाना नहीं भगवान हमारे लिए खुशियों का भंडार लेकर आया है उसने अपने सब भंडार हमारे लिए खोल दिये हैं बच्चे जो चाहे ले लो अब ये हमारे उपर है हम अपने बुद्धी को कितना एकागर करते हैं जित को कितना श्यांत करते हैं स्वयम को कितना निर्मल करते हैं बावा तो दाता वन कराया है और सब कुछ देने आया है उसने तो कह दिया मैं तुम्हें अपना सब कुछ देकर खाली होकर वतन में जाकर विश्राम करता हूं वो तो खाली होने आया है हमें भरपूर करने जरा अपने भाग्य को देखें, इस सुन्दर अवसर को देखें, क्या मिल रहा है, क्या मिल सकता है, और खुसियों में डांस करते रहें, ये हमारी खुसी हमारे ब्रेन की सलवटों को खोल देती है, ये हमारी खुसी हमारी बीमारियों को समात कर देती है, ये खुसी हमारे चेहरे पर तेज ले आती है, और इसी से बहुत ज़्यादा सेवा होती है, हम संकल्प कर लें, हमें बहुत खुस रहना है, संसार के लोगों के लिए तो खुसी महंगी होती जा रही है, धन्वान भी खुस नहीं है, संबंदों में तनाव बढ़ता ही जा रहा है, कारिये व्यभार में भी टेंशन का माहूल बनता जा रहा है, संसार में अनेक लोग मन्सिक रोगों से पेडित होते जा रहे हैं, हमें उन्हें खुस रहना सिखाना है, हमें उन्हें खुसियों का दान देना है, हमारे वाइब्रेशन्स में इतनी सक्ती है, कि सभी की उदासी को समाप्त कर सकते हैं, जरा खुसी में डांस कर लें, मेरे जैसा भाग्यवान कोई नहीं, जिसने भगवान की पालना ली, जिसने भगवान का प्यार पाया, जिसने भगवान को इस धरा पर भाग्य बाटते हुए देखा, या डांस करते हुए देखा, गोई यह रैस खोलते हुए देखा, वहा मेरा भाग्ये, बस माया की कोई भी काली नजर हमारे इस भाग्य को चीन न ले, हमारी खुशी को चुराकर न ले जाए, ये सावधानी हमें अवस रखनी है, क्योंकि माया भी हमारे पीछे है, वो हमें खुश नहीं देख सकती, और बस इतना ही दियान रखेंगे, कि हम संकल्प क्य करते हैं, जो खुशी नस्त हो जाती है, हम दूसरों से क्या चाहते हैं, हम दूसरों में क्या देख लेते हैं, जो हमारी खुशी लोप हो जाती है, गलती दूसरे करें, और खुशी लोप करने का नुकसान हम करें, कमिया दूसरों की, और हम उनको चित पर धारन करके, अपन हमें आनंद को समाप्त कर दें, हम क्यों पर चिंतन करें, ये समय तो स्वचिंतन का है, ये जीवन तो महानकारिय करने के लिए मिला है, हमें विरंतर सब को स्रेश्ट वाइब्रेशन्स देते रहना है, तो आईए हम ऐसे लाइठ हाउस माइठ हाउस बने, चलते फिरते लाइठ हाउस माइठ हाउस, जिन से संसार की सभी आत्माओं को हर पल प्रकास मिलता रहे, वाइब्रेशन्स मिलता रहे, हमें ये नहीं भूलना चाहिए, हमारे स्रेश्ट वाइब्रेशन्स की इस संसार को इ जड़ों में हैं, हमाधार मोर्थ है, हमारी खुसी सभी को प्रसंता का वर्दान देगी, इसलिए छोचोती बातों में अटक कर, हम इस खुसी को गुम नहीं करेंगे, तो आज सारा दिन, इस वर ये प्राप्तियों को याद करके, खुसी में दांस करते रहेंगे, और बातादा का अहवान करेंगे हर गंठे में, और अनुभव करेंगे, उसने अपना वर्दानी हाथ मेरे सेट पर रख दिया है, तो आप सब को बहुत बहुत थैंक्स, ओम च्छान्ति